तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Economics class 12th का चैप्टर सिक्स की मोस्ट इंपॉर्टेंट objective question यानी वीवीआई objective question के बारे में, जो आपके 2021 की इंटर परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। और आप लोगों को यह जानकर बहुत ही खुशी होगी कि अगर आप आज की इस वीडियो को कंप्लीट देख लेते हैं तो आप लोगों को इंटर की परीक्षा में पाँच नंबर यानी फाइव मार्क्स गारंटी मिलेंगे। सो आज की इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। और ये है हम लोगों का चैप्टर सिक्स, और इससे पहले मैंने chapter one, chapter two, chapter three, chapter four and chapter five की objective question वाली वीडियो बना चुका हूँ। अगर आपने उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर देख लीजिए। या फिर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और कंप्लीट देखने के बाद यानी पूरा देखने के बाद अंत में आपको इस बॉक्स में एक वीडियो मिलेगी, वो होगा हम लोगों का चैप्टर फोर की वीडियो, तो उसे आप जरूर देखिएगा, लेकिन इस चैप्टर सिक्स को कंप्लीट देखने के बाद। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इस वीडियो का फर्स्ट यानी पहला क्वेश्चन, समष्टि अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था को किन क्षेत्रकों के संयोग के रूप में देखता है? तो एक का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, अर्थात परिवार, फर्म, सरकार और बाह्य क्षेत्रक। समष्टि अर्थशास्त्र अर्थव्यवस्था को किन क्षेत्रकों के संयोग के रूप में देखता है? तो परिवार, फर्म, सरकार और बाह्य क्षेत्रक, ये तीनों। इसलिए एक का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी, इनमें से सभी। एक क्वेश्चन BSEB द्वारा 2018 में पूछा गया था। और इस वीडियो में जितने भी objective questions का आंसर करेंगे सभी पूछे हुए क्वेश्चन है जो आपके 2021 की इंटर परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। सो वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और लाइक करके अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिएगा। और नेक्स्ट हम लोगों का दूसरा क्वेश्चन है क्वेश्चन टू, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय आय को प्रभावित करता है? निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय आय को प्रभावित करता है? तो दो का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय आय को प्रभावित करता है? तो इनमें से कोई नहीं, यानी दो का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का तीसरा नंबर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री, चार क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है? चार क्षेत्रीय मॉडल में निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो तीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, परिवार, फर्म, सरकार, विदेशी क्षेत्र, ये चारों, इसलिए तीन का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का चौथा नंबर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, चार क्षेत्रीय अर्थव्यवस्था के चक्रीय प्रवाह में संतुलन के लिए शर्त निम्नलिखित में से कौन सी है? तो चार का जो सही आंसर होगा option C, C plus I plus G plus bracket X minus M, ठीक है, ये सही आंसर है, इसलिए चार का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का पांच नंबर क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, प्राथमिक क्षेत्र में सम्मिलित है। ये क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है, BSEB यानी bihar board द्वारा यह क्वेश्चन 2012, 2016 एवं 2017 में पूछा गया था। तो पांच नंबर क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए कि प्राथमिक क्षेत्र में सम्मिलित है। तो पांच का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, यानी कृषि, खुदरा व्यापार, लघु उद्योग, ये तीनों, ये तीनों क्या है तो प्राथमिक क्षेत्र में सम्मिलित है, इसलिए पांच का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी, इनमें से सभी।
नेक्स्ट हम लोगों का छः नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, ये एक चतुक्षेत्रीय या खुली अर्थव्यवस्था में संतुलन की शर्त है। एक चतुक्षेत्रीय या खुली अर्थव्यवस्था में संतुलन की शर्त है। तो छः का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, अर्थात बचत प्लस कर प्लस आयात बराबर निवेश प्लस सरकारी व्यय प्लस निर्यात, कुल रिजर्व बराबर कुल अंतःक्षेपण और समग्र उत्पादन बराबर समग्र व्यय, ये तीनों, इसलिए छः का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का सात नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सेवन, तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से कौन सी सेवा सम्मिलित है? देखिए क्वेश्चन कॉमर्स वाले के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन 2015 एवं 2016 में पूछा गया था। तृतीय क्षेत्र के अंतर्गत निम्न में से कौन सी सेवा सम्मिलित है? तो सेवन का सही आंसर होगा ऑप्शन सी, संचार, ठीक है। और नेक्स्ट हम लोगों का आठ नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में कौन सा प्रवाह नहीं है? निम्नलिखित में से कौन सा प्रवाह नहीं है? तो आठ का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये पूंजी यानी कैपिटल। पूंजी क्या है? तो ये प्रवाह नहीं है, इसलिए आठ का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का नाइन नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर नौ, एक लेखा वर्ष में किसी देश की घरेलू सीमा में सभी उत्पादकों द्वारा जितनी भी अंतिम वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन होता है, जिसमें मूल्य ह्रास भी शामिल होता है, उनकी बाजार कीमत के योग को कहा जाता है। तो नौ का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ये जीडीपी। क्या कहा जाता है? जीडीपी एमपी, यानी नौ का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का दस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टेन, क्या सत्य है? यानी इन चार ऑप्शन में से कौन सा सत्य है? तो दस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस ह्रास। ये question most important objective question है कि क्या सत्य है। तो एनएनपी बराबर जीएनपी माइनस ह्रास, यानी दस का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। ये क्वेश्चन देख सकते हैं कितने बार पूछा गया है और कितना इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हम लोगों का इलेवन नंबर क्वेश्चन है कि समष्टि अर्थशास्त्र के अध्ययन का विषय है। समष्टि अर्थशास्त्र के अध्ययन का विषय है। तो ग्यारह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, राष्ट्रीय आय का सिद्धांत। कौन सा विषय है? तो राष्ट्रीय आय का सिद्धांत, यानी ग्यारह का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का बारह नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है। समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है। तो बारह का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, यानी अर्थव्यवस्था में रोजगार के अवसर का। समष्टि अर्थशास्त्र अध्ययन है अर्थव्यवस्था में रोजगार के अवसर का, यानी बारह का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का तेरह नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कि सामान्य मूल्य स्तर का अध्ययन किया जाता है। ये क्वेश्चन देखिए दो बार पूछा जा चुका है, क्वेश्चन फिर से सुन लीजिए कि सामान्य मूल्य स्तर का अध्ययन किया जाता है। तो थर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, समष्टि अर्थशास्त्र में। सामान्य मूल्य स्तर का अध्ययन किसमें किया जाता है? तो समष्टि अर्थशास्त्र में, यानी थर्टीन का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
और नेक्स्ट हम लोगों का 14 यानी 14 नंबर क्वेश्चन, रोजगार सिद्धांत का संबंध है, रोजगार सिद्धांत का संबंध है। तो 14 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, समष्टि अर्थशास्त्र से। रोजगार सिद्धांत का संबंध है समष्टि अर्थशास्त्र से, यानी 14 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का 15 यानी 15 नंबर क्वेश्चन है कि पूंजी के स्टॉक की वृद्धि कहलाती है, पूंजी के स्टॉक की वृद्धि क्या कहलाती है? तो 15 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूंजी निर्माण। पूंजी के स्टॉक की वृद्धि कहलाती है पूंजी निर्माण, यानी 15 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का 16 नंबर क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सा स्टॉक है, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो स्टॉक है? तो 16 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये संपत्ति अर्थात एसेट्स। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा स्टॉक है तो वह है संपत्ति यानी एसेट्स, इसलिए 16 का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 17 यानी 17 नंबर क्वेश्चन है कि चक्रीय प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है, चक्रीय प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो 17 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी वास्तविक प्रवाह और मौद्रिक प्रवाह ये दोनों, इसलिए 17 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं और इसको थोड़ा कर लेते हैं जूम ताकि आप लोगों को सही से दिखाई दे। और नेक्स्ट हम लोगों का 18 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 18, स्टॉक के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है, स्टॉक के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो 18 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपर्युक्त सभी, यानी मुद्रा का परिमाप, धन और गोदाम में रखे गेहूं की मात्रा, ये तीनों, इसलिए 18 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी यानी उपर्युक्त सभी। और नेक्स्ट हम लोगों का 19 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, प्रवाह में किसे शामिल किया जाता है? ऑप्शन ए उपभोग, ऑप्शन बी निवेश, ऑप्शन सी आय, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो फ्रेंड्स इस 19 नंबर objective questions का आंसर आप लोगों को करना है। अगर आप लोगों को इसका आंसर पता हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें, और ना पता हो फिर भी कमेंट करें, मैं आप लोगों को आंसर कर दूंगा, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट objective questions है आपके 2021 की इंटर परीक्षा के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 20 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 20, वास्तविक प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन सम्मिलित है, यानी वास्तविक प्रवाह के अंतर्गत निम्नलिखित में कौन शामिल है? तो 20 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, ए और बी दोनों, यानी वस्तुओं का प्रवाह और सेवाओं का प्रवाह, ये दोनों, इसलिए 20 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी, ए और बी दोनों। नेक्स्ट हम लोगों का 21 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 21, राष्ट्रीय आय की माप हेतु किस विधि को अपनाया जाता है? ये क्वेश्चन देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। तो 21 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, अर्थात उत्पादन विधि, आय विधि और व्यय विधि, ये तीनों, इसलिए 21 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी, इनमें से सभी।
नेक्स्ट हम लोगों का 22 नंबर क्वेश्चन, चलिए और थोड़ा ऊपर कर लेते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 22 नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22, एक अर्थव्यवस्था में कौन सा क्षेत्र सम्मिलित रहता है? तो 22 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ए सभी, यानी प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक, ये तीनों, इसलिए 22 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी ए सभी। नेक्स्ट हम लोगों का 23 नंबर क्वेश्चन, सकल राष्ट्रीय उत्पाद के गणना में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित नहीं किया जाता है? तो 23 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों, पुरानी वस्तुओं का क्रय विक्रय, मध्यवर्ती वस्तुएं, ये दोनों, इसलिए 23 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी ए और बी दोनों। और नेक्स्ट हम लोगों का 24 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 24, द्वितीयक क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सी सेवाएं सम्मिलित है? ये क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। तो 24 का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, विनिर्माण, ठीक है। द्वितीयक क्षेत्र में निम्नलिखित में कौन सी सेवाएं सम्मिलित है? तो विनिर्माण, यानी 24 का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का 25 नंबर क्वेश्चन है, प्राथमिक क्षेत्र में कौन शामिल है? प्राथमिक क्षेत्र में कौन शामिल है? तो 25 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी ए सभी, यानी भूमि, वन और खनन, ये तीनों, इसलिए 25 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी ए सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट जो हम लोगों का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 यानी 26, राष्ट्रीय आय के आकलन में किसी वस्तु या सेवा का मूल्य एक से अधिक बार शामिल करना कहलाता है। तो 26 का सही आंसर होगा ऑप्शन बी दोहरी गणना, ठीक है। राष्ट्रीय आय के आकलन में किसी वस्तु या सेवा का मूल्य एक से अधिक बार शामिल करना क्या कहलाता है? तो दोहरी गणना, यानी 26 का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। नेक्स्ट हम लोगों का 27 नंबर क्वेश्चन है कि लाभ का निम्नलिखित में कौन सा घटक है? तो 27 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी इनमें से सभी, अर्थात लाभांश, आवितरित लाभ और निगम लाभ कर, ये तीनों, यानी 27 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी इनमें से सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 28 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 28, राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित किया जाता है? राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित किया जाता है? तो 28 का सही आंसर होगा ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित किया जाता है? तो इनमें से कोई नहीं, यानी 28 का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 29 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 29, राष्ट्रीय आय की गणना में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित किया जाता है? राष्ट्रीय आय की गणना में निम्नलिखित में किसे सम्मिलित किया जाता है? तो 29 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी, यानी नई अंतिम वस्तुएं एवं सेवाएं, भारतीय कंपनियों द्वारा विदेश में अर्जित आय, विदेश विदेशी पर्यटकों द्वारा देश में किया गया व्यय, ये तीनों, इसलिए 29 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उपर्युक्त सभी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का 30 नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 30 यानी 30, समष्टि अर्थशास्त्र की निम्नलिखित में कौन सी सीमा है? तो 30 का जो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी ए और बी दोनों, यानी सामूहिक अर्थशास्त्रीय विरोधाभास और व्यक्तिगत इकाइयों की अवहेलना, ये दोनों, इसलिए 30 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का इकतीस नंबर क्वेश्चन है, question number thirty one, G N P M P बराबर क्या, यानी व्हाट, ठीक है, G N P M P बराबर क्या होगा? तो इकतीस का सही आंसर होगा option B, G D P M P plus विदेशों से शुद्ध साधन आय, ठीक है, G N P M P बराबर G D P M P plus विदेशों से शुद्ध साधन आय, यानी इकतीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। और नेक्स्ट जो हम लोगों का क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू यानी बत्तीस, M N N P M P बराबर व्हाट, यानी N N P M P बराबर क्या होगा? तो बत्तीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये G N P M P minus ह्रास, ठीक है, N N P M P बराबर G N P M P minus ह्रास, यानी बत्तीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का तैंतीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, घिसावट व्यय किसमें सम्मिलित रहता है? ये क्वेश्चन आप लोग देख सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है कि घिसावट व्यय किसमें सम्मिलित रहता है। तो तैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जीएनपी एमपी में। किसमें? तो जीएनपी एमपी में, यानी तैंतीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। नेक्स्ट हम लोगों का चौंतीस नंबर क्वेश्चन है, question number thirty four, N D P F C बराबर what, N D P F C बराबर व्हाट. तो चौंतीस का सही आंसर हो जाएगा option B, G N P M P minus अप्रत्यक्ष कर प्लस आर्थिक सहायता, इसलिए चौंतीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव यानी पैंतीस, साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद को कहा जाता है। साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद को कहा जाता है। तो पैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ये राष्ट्रीय आय। क्या कहा जाता है? तो राष्ट्रीय आय, यानी पैंतीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। और नेक्स्ट हम लोगों का छत्तीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है? राष्ट्रीय आय में निम्नलिखित में किसे शामिल किया जाता है? तो छत्तीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, लगान, मजदूरी, वेतन, ब्याज तथा लाभ, ये तीनों, इसलिए छत्तीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी। नेक्स्ट हम लोगों का सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, अस्थायी पूंजी का उपयोग क्या है? अस्थायी पूंजी का उपभोग क्या है? तो सैंतीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मूल्य ह्रास। क्या है? तो मूल्य ह्रास, यानी सैंतीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। और नेक्स्ट हम लोगों का अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निम्नलिखित में से कौन सही है? ये क्वेश्चन BSEB द्वारा 2015 में पूछा गया था। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सही है? तो अड़तीस का जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, प्रयोज्य आय बराबर व्यक्तिगत आय माइनस प्रत्यक्ष कर। अड़तीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन ए। और नेक्स्ट हम लोगों का उनचालीस नंबर क्वेश्चन है, यदि किसी देश की विदेशों से प्राप्त निवल आय ऋणात्मक है तो क्या होगा? तो उनचालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, सकल घरेलू उत्पाद ग्रेटर देन सकल राष्ट्रीय उत्पाद, ठीक है, यानी उनचालीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन बी।
और नेक्स्ट हम लोगों का फोर्टी यानी चालीस नंबर क्वेश्चन, किसी अर्थव्यवस्था में एक वर्ष के अंतर्गत उत्पादित अंतिम वस्तुओं तथा सेवाओं के बाजार मूल्य को कहते हैं। तो 40 का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, कुल घरेलू आय। क्या कहते हैं? तो कुल घरेलू आय, यानी 40 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी। नेक्स्ट हम लोगों का इकतालीस नंबर क्वेश्चन है कि परिवार फर्मों को निम्नलिखित में कौन सी सेवाएं प्रदान करते हैं? परिवार फर्मों को निम्नलिखित में से कौन सी सेवाएं प्रदान करती है? तो इकतालीस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी, यानी भूमि, श्रम और पूंजी और उद्यम, ये तीनों, इसलिए इकतालीस का सही आंसर हो गया ऑप्शन डी। तो फ्रेंड्स, इस इकतालीस objective questions में से आपको कितने objective questions का आंसर पता था, प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें। और अगर आप हर दिन चैप्टर वाइज वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।